Hi, this is Jasmeet from Jasmeet Classes. तो कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी लोग ठीक होंगे, अपने घर पर सेव होंगे। तो गाइस, मैं आज आप सबके सामने हाजिर हूँ BA Program Semester 4। आप सबका आज का सब्जेक्ट रहेगा Education Understanding Human Learning and Cognition, जिसकी बहुत ज़्यादा डिमांड आ रही थी। आज हम इस टॉपिक पर, इस सब्जेक्ट के ऊपर सारे Important Questions डिस्कस करेंगे, इंग्लिश मीडियम में भी और हिंदी मीडियम में भी। अगर आप इन क्वेश्चंस की अच्छे से तैयारी कर लेंगे तो आप बहुत जल्दी और बहुत ही ईजी तरीके से पास हो पाएंगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सभी बच्चे विशिष्ट हैं, इस टिप्पणी से आप क्या समझते हैं? प्रतिभाशाली बच्चों की विशेषताएं क्या हैं? एक शिक्षक के रूप में आप उनकी प्रतिभा को कैसे प्रोत्साहन देंगे? अब इसका पार्ट समझते हैं इंग्लिश मीडियम में। और all children special, what do you understand by this comment? What are the characteristic of gifted children? How would you encourage their talent as a teacher? The next question is, Erikson द्वारा किए गए विकास के सिद्धांत की चर्चा कीजिए। किशोरों के विकास को समझने में यह सिद्धांत शिक्षकों की किस प्रकार मदद करता है? Discuss the theory of evaluation given by Erikson. How does this theory help teachers in understanding the development of adolescents? The next question is, Rogers द्वारा प्रतिपादित अधिगम प्रक्रिया में अधिगमकर्ता के व्यक्तित्व तथा सामाजिक विकास की भूमिका का मूल्यांकन कीजिए। Evaluate the role of individual and social development of the learner in the learning process as propounded by Rogers. The next question is, सूचना प्रक्रमण उपागम क्या है? शिक्षा के लिए इसके निहितार्थ पर चर्चा कीजिए। What is information process approach? Discuss its implication for education. The next question is, Piaget's के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत की चार अवस्थाएं कौन सी हैं? किन्हीं दो अवस्थाओं की विशेषता और शैक्षिक निर्णयों की चर्चा कीजिए। What are the variable stages of Piaget's theory of cognitive development? Describe the characteristic and educational implications of any two stages. The next question is, पिछले कुछ वर्षों में बच्चों और किशोरों द्वारा मीडिया और प्रौद्योगिकी के उपयोग में वृद्धि देखी गई है। आपके अनुसार यह उनके सामाजिक और भावनात्मक विकास को कैसे प्रभावित करता है? The past few years have been an increase in the use of media and technology by children and adolescents. How do you think it affects their social and emotional development? This is the most important question. The next question is, सकारात्मक मानसिक स्वास्थ्य से क्या अभिप्राय है? सकारात्मक मानसिक स्वास्थ्य के विकास और शुद्धिकरण के विद्यालय की क्या भूमिका है? What is mean by positive mental health? What is the role of the school in the development and improvement of positive mental health? The next question is, अच्छे मानसिक स्वास्थ्य के अंतर्गत तनाव से निपटने की विभिन्न विधियों के संदर्भ में चर्चा कीजिए। Discuss with reference to various methods of dealing with stress under, under good mental health. And the next question is, मंदग्राही बच्चों और उत्कृष्ट वृद्धि में अंतर स्पष्ट कीजिए। Explain the difference between retarded child and stunted growth. The next question is, अल्पकालिक और दीर्घकालिक स्मृति पर टिप्पणी करें। Comment on short term and long term memory. The second last question is, छोटे बच्चों में संवेगों के विकास में परिवार और विद्यालय की भूमिका का विवेचन कीजिए। Discuss the role of family and school in the development of emotions in a young child. And the last question is, संवेग एवं अंत व्यक्तिगत संबंध पर टिप्पणी करें। Comment on emotion and interpersonal relationship. तो गाइज ये थे आप सबके Important Questions. आप इन सभी क्वेश्चंस के आपको नोट्स चाहिए तो ये है वो वेबसाइट, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ये सभी नोट्स हिंदी लैंग्वेज में अवेलेबल होंगे। हालांकि मैंने फिर भी आपको इंग्लिश मीडियम में क्वेश्चंस प्रोवाइड करवा दिए ताकि स्टूडेंट्स चाहें तो हिंदी मीडियम में भी अपना एग्ज़ाम दे सकते हैं, ठीक है, क्योंकि कुछ भी ऐसा कंपलसरी नहीं है कि आपने कौन सा मोड चूज़ किया था। आप किसी भी लैंग्वेज में या तो हिंदी या फिर इंग्लिश में अपना एग्ज़ाम अटेम्प्ट कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत की बात नहीं होगी, कोई भी कॉम्प्लिकेशंस नहीं है। तो आप इन सभी क्वेश्चंस की तैयारी कीजिए। अगर आप इन सभी क्वेश्चंस की तैयारी कर लेते हैं देन डेफिनेटली आप आराम से पास हो जाएंगे, क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा कम बचा है। अपने प्रिपरेशन पे पूरा फोकस करें और कोई भी बातें बताएं कि आपके एग्ज़ाम किस तरीके से होंगे, कैसे होंगे। आपके एग्ज़ाम अभी के लिए ऑफलाइन मोड में है, Datesheet आ चुकी है, एडमिट कार्ड एग्ज़ाम से वन वीक पहले आता है। तो वीडियो को लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना और बताएं कमेंट बॉक्स में कि नेक्स्ट जो रहेगी वीडियो वो कौन से टॉपिक पर होनी चाहिए। Thank you so much.